Hello everyone, my name is Anuradha Mishra. स्वागत है आपका आज के इस सेशन में। तो मैं ऐसे पेपर देख रही थी, वहाँ पे मुझे एक आध क्वेश्चंस ऐसे मिल गए figure of speech वाले। जैसे क्या होता है ना कि जो कॉम्प्रिहेंशन पैसेज होते हैं उसमें वो पूछ लेता है कि ये वाली लाइन में बताओ कौन सा figure of speech है। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो इस पर तो बनती है, तो figure of speech जल्दी से ईजिएस्ट वे में हम पढ़ेंगे और फिर आप मुझे बताइएगा कि आपको सारे figure of speech समझ में आए या नहीं आए। ठीक है, figure of speech सबसे पहले होता क्या है इसकी बात करते हैं। जैसे आप क्या करते हो, सुंदर सुंदर कपड़े पहनते हो और उनको एक्सेसराइज करने के लिए अच्छे अच्छे ऑर्नामेंट्स पहनते हो। जैसे लड़के हैं तो वॉच वगैरह लगा ली, ठीक है, और अच्छा अच्छा परफ्यूम लगा लिया। लड़कियां हैं तो थोड़े गहने पहन लिए, ठीक है, थोड़ा मेकअप कर लिया। तो इन्होंने क्या किया, खुद को सुंदर बनाया, राइट। तो figure of speech भी क्या होता है, कोई भी आपका कुछ भी आप, आपकी राइटिंग है, कुछ भी आपने लिखा हुआ है, ठीक है, तो उसकी मीनिंग में और इजाफा करने के लिए, उसकी मीनिंग की जो सुंदरता है उसको और बढ़ाने के लिए जिन वर्ड्स या जिन फ्रेजेस का हम यूज़ करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, figure of speech बोलते हैं। ठीक है, figure of speech बोलते हैं। बिल्कुल ईजिएस्ट वे में हम आज इसको पढ़ेंगे, रटने की ज़रूरत नहीं है कि क्या होता है, इसका डेफिनेशन कैसे होता है, बस मीनिंग समझ आनी चाहिए। मीनिंग क्या है कि figure of speech क्या होता है। किसी भी राइटिंग में, किसी भी लिखे हुए लिटरेरी पीस में अगर आपको उसकी सुंदरता बढ़ानी है, उसकी मीनिंग की सुंदरता को बढ़ाना है, तो कुछ वर्ड्स या फ्रेजेस का यूज़ करते हैं जिन्हें हम figure of speech कहते हैं। कितने होते हैं? देखो भाई साहब, होते तो बहुत हैं, ठीक है, लेकिन जो मेन होते हैं, सबसे मेन मेन वाले, वो ये आठ हैं जिन्हें आज हम पढ़ने वाले हैं। कौन सा? Simile, personification, irony, onomatopoeia, metaphor, hyperbole, pun और एलिट्रेशन। इनमें से कुछ तो आपने सुने होंगे, ठीक है। तो होते क्या हैं, बस उन्हीं की हम बात करेंगे, इनको समझेंगे एग्जाम्पल्स के साथ, वो भी सबसे आसान तरीके से। पहला आता है आपका सिमिली, ठीक है। तो सिमिली क्या होता है? सिमिली, सिमिलैरिटी आप समझते हैं, है ना। तो सिमिली में क्या किया जाएगा, आपको सिमिलैरिटी दिखाई जाएगी। क्या होगा, सिमिलैरिटी दिखाई जाएगी, कंपैरिजन किया जाएगा, देखो भाई ये तो बिल्कुल इसकी तरह है, ठीक। सिमिलैरिटी दिखाई जाएगी और वो भी कौन से शब्दों का यूज़ करके, लाइक और एज जैसे शब्दों का यूज़ करके, ठीक है। सिमिली मतलब सिमिलैरिटी, ओके। और कुछ वर्ड ज़रूर आएगा सिमिलैरिटी बताने के लिए, इसके जैसे, इसकी तरह, इस टाइप के वर्ड्स। एग्जाम्पल देखते हैं, my love is like a red rose, मेरा प्रेम जो है एक लाल गुलाब के जैसा है, जैसा है आ गया, तो ये क्या हो गया, सिमिली हो गया। My brother and I fight like cats and dogs all the time, मेरा भाई और मैं लड़ते रहते हैं कुत्ते बिल्ली की तरह पूरे समय, तरह आ गया है ना, यानी भाई बहन का ये जो कंपैरिजन है किसके साथ किया गया, कुत्ते बिल्ली से कर दिया, ठीक है। Iniyan is always as busy as a bee, As busy as a bee, Iniyan जो है वो इतना ही बिजी हमेशा रहता है जितनी कि एक मधुमक्खी। ठीक है, तो बस उससे हमने कंपैरिजन कर दिया एज एज लगा के। My cousin chatters like a monkey, मेरा जो कज़िन है वो चैटर करता है, बतियाते रहता है, बकबक करता रहता है, बिल्कुल एक बंदर की तरह। Kitty is as proud as a peacock, जितना पीकॉक एक प्राइड, अ, मतलब, अ, प्राउड रहता है उतनी ही किट्टी रहती है। ओके, तो यहाँ पे सिमिली में आपको क्या दिखाई जाएगी, सिमिलैरिटी दिखाई जाएगी कुछ शब्दों का यूज़ करके, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, वर्ड्स का यूज़ होगा, ये बात इंपॉर्टेंट है। ठीक, अगला देखते हैं, अगला है आपका पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन यानी परसोना किसी को मिल गया। देखिए जो नॉन लिविंग बींग्स होते हैं, ठीक है, जो चीज़ें क्या है नॉन लिविंग है, ठीक, उनको आपने एक पर्सनालिटी दे दी, उनको आप कैसे ट्रीट कर रहे हो, एज ह्यूमन बींग्स ट्रीट कर रहे हो, जैसे वो सच में इंसान हो, ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स उन्हें आपको आपने दे दिया। कैसे एग्जाम्पल से समझेंगे, the sun kissed me while I was clicking a picture. भाई साहब सन किस कर सकता है क्या, किस करने आएगा भस्म हो जाओगे पहले ही। ठीक है, सन जो है उसने मुझे किस किया while I was clicking a picture. तो मेन बात क्या है कि सन तो भाई उसकी रोशनी पड़ रही थी, ठीक, किस थोड़ी कर रहा है। तो ये किस करने का मतलब हमने क्या कर दिया, इसमें एक ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक, अ, डाल दिया सन के साथ। The flowers dance to the wind, हवा चल रही थी तो जो, अ, फ्लावर्स हैं वो डांस कर रहे थे। डांस तो इंसान करता है ना, फ्लावर थोड़ी डांस कर रहा है, लेकिन हमने फ्लावर को भी क्या कर दिया, ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक दे दिया। I felt like the food kept calling me, food क्या कर रहा है, आपको बुला रहा है। फूड बुला सकता है क्या, नहीं बुला सकता ना, लेकिन हमने ऐसे दिखाया जैसे कि इंसान हो food. The stars were sparkling and winking at all of us, stars wink कर सकते हैं क्या, प्रिया थोड़ी है ये। <laughs> ठीक है, तो क्या हो जाएगा, stars were sparkling and winking at all of us. तो विंक करने का काम स्टार कर नहीं सकता है, नॉन लिविंग है, लेकिन एक उसको ह्यूमन का कैरेक्टरिस्टिक दे दिया, तो ये क्या हो गया आपका पर्सोनिफिकेशन हो गया यहाँ पे। ठीक है, अब अगला आता है आयरनी। आयरनी हो रही जी बहुत भयंकर, मतलब आप बोल कुछ और रहे हो लेकिन मीनिंग कुछ और है। ठीक है, बोल कुछ और रहे हो लेकिन उसकी मीनिंग कुछ और है। कैसे, water water everywhere not any drop to drink, हर जगह पानी है लेकिन पीने के लिए नहीं है। ये कौन सी बात हुई, पानी है तो भाई पानी तो पिया ही जाता है, लेकिन आप कह रहे हो पानी हर जगह है और तुरंत उल्टा बोल दिया पीने के लिए नहीं है, लेकिन आयरनी हो गई। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका ओनोमेटापोया। कोई भी चीज़ रटने की ज़रूरत नहीं है, बस समझते चलिए। ओनोमेटापोया क्या होता है, आप देखते हो जो भी साउंड होते हैं, ख़ासतौर पे जो जानवरों का साउंड है, उसको अगर आपने एक वर्ड का फॉर्म दे दिया तो वहीं पे आपका हो जाएगा क्या, ओनोमेटापोया। कैसे, मैं अगर बोलूँ कैट गोज मियू, मतलब मियाऊँ, है ना, बिल्ली कैसे बोलती है, मियाऊँ मियाऊँ करती है, उसी को आपने एक वर्ड बना दिया मियाऊँ। ठीक है, तो वो क्या हो गया आपका, ओनोमेटापोया हो गया। बर्ड्स गोज ट्वीट, ट्विटर कहाँ से आया, ट्विटर जो मतलब अब तो नहीं रहा बेचारा, रेस्ट इन पीस हो चुका है।
ठीक है, ट्विटर का जो सिंबल होता था आपने देखा होगा उस पर चिड़िया बनी होती थी, तो जो चिड़िया की आवाज़ है उसको एक वर्ड दिया ट्वीट करने का, और ट्वीट ट्वीट क्या हुआ, एक वर्ड बन गया ओनोमेटोपोया, figure of speech हो गया। फिर माउस क्या करता है, क्विक क्विक करता है, ठीक है, तो वो जो साउंड था उसको एक वर्ड दे दिया है। काऊ क्या करती है, मुँह, है ना, तो मुँह एक वर्ड बना दिया, ओनोमेटोपोया। फ्रॉग क्रोक क्रोक करता है, उसको भी वर्ड बना दिया ओनोमेटोपोया। यानी कि एनिमल्स की जो आवाज़ है, साउंड है, उसको अगर आप कोई, अ, वर्ड दे रहे हो तो वो हो जाएगा ओनोमेटोपोया। फिर आता है मेटाफर। मेटाफर में भी आप क्या करते हो, सिमिलैरिटी दिखाते हो, जैसे आपने सिमिली में दिखाया था, बट बेसिक डिफरेंस क्या है, यहाँ पे कोई वर्ड यूज़ होता हुआ नहीं दिखेगा। जैसे सिमिली में आपको लाइक और एज जैसे वर्ड दिख रहे थे, लेकिन मेटाफर में कोई वर्ड नहीं होगा। कैसे, my mom has a heart of gold, मेरी माँ का जो दिल है वो सोने के जैसा है। मीनिंग तो वही है लेकिन कोई वर्ड नहीं दिख रहा है यहाँ जैसा वाला, ठीक है, लाइक वाइक नहीं है, एज नहीं है। My friend sister Sharon is a night owl, तो नाइट आउल वो सच में नहीं है, हम तुलना कर रहे हैं कि भाई देखो ये जो शैरॉन है वो बिल्कुल नाइट आउल है, ठीक, हम यहाँ तुलना कर रहे हैं लेकिन बिना वर्ड्स के, बिना लाइक और एज लगाए, तो मेटाफर हो जाएगा। My hands were, uh, icicles because of the cold weather, मेरे हाथ जो हैं वो बर्फ़ के हो गए थे, यानी बर्फ़ के जैसे हो गए थे, लेकिन अगेन यहाँ पे कोई वर्ड नहीं है सिमिलैरिटी दिखाने के लिए। You just have to consider the world a stage and act accordingly. अब पूरी दुनिया को हम स्टेज की तरह बना रहे हैं, अगेन हमने कंपैरिजन किया, हमने सिमिलैरिटी दिखाई, बट कोई वर्ड नहीं है, तो ये क्या हो गया, मेटाफर हो गया। Dilip has a stone heart, Dilip का जो दिल है वो पत्थर का है, तो पत्थर के जैसा दिल है यानी कठोर है। अगेन हमने कंपैरिजन यहाँ किया है, सिमिलैरिटी यहाँ दिखाई है, बट वर्ड्स के साथ नहीं दिखाई है, तो ये क्या हो जाएगा, मेटाफर हो जाएगा। ठीक है, सिमिली और मेटाफर में यही डिफरेंस होता है। सिमिली में लाइक और एज जैसे वर्ड्स का यूज़ होता है, जबकि मेटाफर में कोई ऐसा वर्ड नहीं आता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका हाइपरबोल। आपकी, आपके बोल बहुत हाइपर हो गए, मतलब बहुत ऊंची ऊंची फेंक रहे हो अब तुम, ठीक है, जितना बोलना चाहिए उससे ज़्यादा बोल रहे हो, उससे ज़्यादा बोल रहे हैं एज इन ज़्यादा फेंक दिया आपने। कैसे, when she did the flips at the dance she landed as light as the feather. जब उसने डांस करते टाइम फ्लिप किया तो वो ज़मीन पे कैसे लैंड हुई, फ्लिप करते मतलब उछलते हैं ना, ठीक है, तो कैसे लैंड हुई, बिल्कुल फेदर से भी हल्की लैंड हुई। ऐसा हो सकता है क्या भाई, तुम कितना भी कुछ भी कर लो, क्या तुम फेदर से हल्के हो सकते हो? नहीं, ज़्यादा बोल गए तुम, ठीक है। I am so hungry I could eat all the food here. कितने भी भूखे होगे, टेबल पे जितना सारा खाना रखा है सारा तुम नहीं ख़त्म कर पाओगे, ठीक है, तुम वो गंदे वाले फूड व्लॉगर थोड़ी हो, एस एम आर वाले, ठीक है। Amrita carried home a ton of papers that she had to grade before Friday.
अमृता टीचर है, ढेर सारे पेपर उसको चेक करने हैं, लेके आइए घर पे। लेकिन क्या वो पेपर एक टन हो जाएंगे? नहीं, यहाँ कहने का मतलब है ढेर सारे पेपर लेके आई है, एक टन ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बोल दिया। Rory went on forever about the city she lived in. ठीक है, Rory went on forever about the city she lived in. ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकता है, हाइपरबोल है वन सेकेंड। आपका जिराफ देखो क्या कर रहा है, रेड बुल पी रहा है। <laughs> जिराफ है नहीं, पता नहीं क्या है, जेब्रा लग रहा है भाई, पता नहीं क्या है, जिराफ है कि जेब्रा है, बट रेड बुल पी रहा है, हाइपरबोल है ना। ठीक है, अगला आता है पन। पन तो आपने काफ़ी मीम्स में देखा होगा। पन में क्या होता है, सेम वर्ड्स होते हैं लेकिन मीनिंग अलग-अलग होगी। मीनिंग अलग होगी मतलब यहाँ पे थोड़ी सी कॉमेडी की जाएगी। ठीक है, ह्यूमरस यूज़ दिखेगा किसी वर्ड या फ्रेज का। और कैसे, जैसे एक ही वर्ड के अलग-अलग मीनिंग होते हैं ना, उन्हीं को यूज़ करके। जैसे आप यहाँ एग्जाम्पल देखिए, लिखा है हॉट डॉग, ठीक है, लिखा भी नहीं है, हम खुद ही देख रहे हैं, हॉट डॉग यहाँ है। ठीक, तो यहाँ बीच में हॉट डॉग तो बना है और बीच में उसमें हम कुत्ता भी डाल दे रहे हैं। तो हॉट डॉग का ये मतलब नहीं होता है गरम कुत्ता। <laughs> ठीक है, हॉट डॉग का मतलब गरम कुत्ता थोड़ी होता है, डॉग का मतलब कुत्ता है, हॉट डॉग ये आपका खाने वाला है। ओके, ये कुत्ता नहीं खाते हो आप। तो वही चीज़ें हैं कि सेम वर्ड के अलग-अलग मीनिंग्स को यूज़ करके आप क्या करते हो, थोड़ा सा ह्यूमरस वे में चीज़ों को प्रेजेंट करते हो, वहाँ पे लगता है पन। जैसे कि एग्जाम्पल देखिएगा, रैबिट ने कहा good grief tie them together, piglet can you tie a knot. अरे पिगलेट क्या तुम एक गांठ बांध सकते हो? तो पिगलेट ने कहा आई कैन नॉट, नहीं मैं नहीं बांध सकता। लेकिन, लेकिन रैबिट को क्या सुना, सुनाई पड़ा होगा, आई कैन नॉट. देखो प्रोनाउंसिएशन सेम है बट मीनिंग अलग अलग है और स्पेलिंग भी थोड़ी सी अलग है। ठीक है, K N O T, K N O T क्या है आपकी गांठ वाला है, और ये वाला कैन नॉट तो तुमको पता है कि नहीं मैं नहीं बांध सकता। तो रैबिट क्या समझता है, ओ so you can not. Rabbit ने क्या समझा इस कैन नॉट को, ये कैन नॉट समझा। तो पिगलेट ने कहा no I can not not. Okay, तो यहाँ पे क्या किया जाएगा, सेम वर्ड्स को यूज़ करके जिनका मीनिंग अलग-अलग है उसको यूज़ करके थोड़ा सा कॉमेडी किया जाएगा पन के <coughs> सॉरी पन के अंदर। अगला आता है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन में क्या होता है, देखो एलिट्रेशन में, अ, सेम लेटर का यूज़ किया जाएगा, बार-बार वो सेम लेटर यूज़ होगा। ठीक है, एक इफेक्ट दिखाने के लिए कैसे, ज़रा देखिएगा। The wind swayed softly and smoothly, swayed softly smoothly, S S S, you drive your destiny, drive your destiny, he held her hands, he held her hands. ठीक है, तो ये यहाँ क्या हो गया, एलिट्रेशन हो गया। ओके, तो इसी के साथ ये आठ figure of speech खत्म होते हैं। आई होप समझ आए होंगे। अगर समझ आया है तो please like comment share subscribe ज़रूर कीजिएगा इस चैनल को, एंड बने रहिएगा साथ में। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye take care, जय हिंद।